रूस में फंसे यात्री पहुंचे सैन फ्रांसिस्को,एयर इंडिया टिकट के पैसे लौटाएगी मुंबई सैन फ्रांसिस्को एयर इंडिया की फ्लाइट में तकनीकी खराबी आने की वजह से रूस के मगदान में फंसे यात्रियों को लेकर एक दूसरी फ्लाइट गुरुवार को सैन फ्रांसिस्को पहुंच गई। वहीं एयर इंडिया ने फैसला किया है कि दिल्ली सैन फ्रांसिस्को फ्लाइट के सभी यात्रियों को टिकट का पूरा पैसा वापस किया जाएगा। एयरलाइन ने एक बयान में कहा कि इस उड़ान के सभी यात्रियों के टिकट का पूरा पैसा वापस करने के साथ ही उन्हें भविष्य की यात्रा के लिए अपना एक वाउचर भी दिया जाएगा। इंजन में तकनीकी खराबी की वजह से मंगलवार को रूस के मगदान शहर में फ्लाइट को इमरजेंसी में उतारा था। एयरलाइन ने कहा, हमारे सभी यात्रियों को निकालने की औपचारिकताएं पूरी करने समेत सभी जरूरी मदद मुहैया। बम की अफवाह, मुंबई के लिए उड़ान में देरी। पीटीआई, नई दिल्लीः दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से मुंबई जा रही व्स्तारा एयरलाइंस की उड़ान में करीब दो घंटे की देरी हुई क्योंकि एक यात्री ने कहा कि उसने साथी यात्री को बैग में बम होने के बारे में बात करते हुए सुना। बाद में ये दावा फर्जी निकला। आधिकारिक सूत्रों ने गुरुवार को ये जानकारी दी। सूत्रों ने कहा कि महिला यात्री ने एयरलाइन के चालक दल को बताया कि उसने पुरुष यात्री को फोन पर किसी से ये कहते हुए सुना कि सीआईएसएफ की टीम उसके बैग में रखे हुए बम का पता नहीं लगा सकी, कराई जा रही है। इस तरह एयर इंडिया की फ्लाइट के यात्रियों को दिल्ली से सैन फ्रांसिस्को तक का अपना सफर पूरा करने में करीब छप्पन घंटे लग गए। इस फ्लाइट में 216 यात्रियों के अलावा 16 क्रू मेंबर्स भी सवार थे। इन सभी को सैन फ्रांसिस्को पहुंचाने के लिए एक फेरी विमान भेजा गया था। अमेरिका के विदेश मंत्रालय के उप प्रवक्ता वेदांत पटेल ने बुधवार को बताया था कि उनके अनुमान के मुताबिक रूस में उतरे एयर इंडिया के विमान में उसके करीब 50 नागरिक सवार हैं।